इसको रोकने के लिए काफी अच्छे कदम उठाए हैं इन उपायों में खास करके एक दूसरे से मिलते हुए सावधानी बरतना परियाप्त दूरी बना करके रखना सीधा सीधा किसी से हाथ ना मिलाना अविवादन भी अगर करना है तो राम राम के रूप में करें तो अच्छा रहेगा इस परकार की सावधानिया आम तोर पे बरती जा रही हैं और भारती जनता पार्टी ने भी लोगों के बीच में जाकर के समझाने के लिए कल अपने सभी जिला द्यक्सों की बैठक बुलाई थी जिसमें लोगों के बीच में जाएं और उनको इस बीमारी के परती सावधान रहने की लोगों के बीच में जाकर के जानकारी दें ऐसा निर्देश दिया गया है और वरत्मान में सरकारों के साथ साथ हम सब की एक सामाजिक जिम्मेवारी भी बनती है कि हम सब मिल करके इस गंभीर बिमारी से लड़ने का संकल्प लें ताकि समय रहते हम इस महामारी से बच सकें आप सभी का बहुत बहुत धनेवार दुनिया में कोरोना वाइरस के कारण से महामारी फैली हुई है जो एक बड़ी गंभीर समश्या बनी हुई है केंदर और प्रदेश सरकारों ने इसको रोकने के लिए काफी अच्छे कदम उठाए हैं जिसके परिणाम भी आ रहे हैं इन उपायों में खास करके एक दूसरे से मिलते हुए सावधानी बरतना परियाप्त दूरी बना करके रखना सीधा सीधा किसी से हाथ ना मिलाना अविवादन भी अगर करना है तो राम राम के रूप में करें तो अच्छा रहेगा इस परकार की सावधानिया आम तोर पे बरती जा रही हैं और भारती जनता पार्ट ने भी लोगों के बीच में जाकर के समझाने के लिए कल अपने सभी जिला द्यक्सों की बैठक बुलाई थी जिसमें लोगों के बीच में जाएं और उनको इस बीमारी के परती सावधान रहने की लोगों के बीच में जाकर के जानकारी दें ऐसा निर्देश दिया गया है और वरत्मान में सरकारों के साथ साथ हम सब की एक सामाजिक जिम्मेवारी भी बनती है कि हम सब मिल करके इस गंभीर बिमारी से लड़ने का संकल्प लें ताकि समय रहते हम इस महामारी से बच सकें आप सभी का बहुत बहुत धन्यवार। दुनिया में कोरोना वायरिस के कारण से महामारी फैली हुई है जो एक बड़ी गंभीर समश्या बनी हुई है। केंदर और प्रदेश सरकारों ने इसको रोकने के लिए काफी अच्छे कदम उठाए हैं जिसके परिणाम भी आ रहे हैं। इन उपायों में खास करके एक दूसरे से मिलते हुए सावधानी बरतना परियाप्त दूरी बना करके रखना सीधा सीधा किसी से हाथ ना मिलाना अविवादन भी अगर करना है तो राम राम के रूप में करें तो अच्छा रहेगा इस परकार की सावधानिया आम तोर पे ब भारती जनता पार्टी ने भी लोगों के बीच में जाकर के समझाने के लिए कल अपने सभी जिला द्यक्सों की बैठक बुलाई थी जिसमें लोगों के बीच में जाएं और उनको इस बिमारी के परती सावधान रहने की लोगों के बीच में जाकर के जानकारी दें ऐसा नि हम सब मिल करके इस गंभीर बिमारी से लड़ने का संकल्प लें ताकि समय रहते हम इस महामारी से बच सकें आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद